हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपके पास भी है रियलमी का मोबाइल और आपका उसमें जो टॉक बैक है वो अनेबल हो गया है, कुछ इस तरीके से उसमें से आवाज़ आ रही है, तो इसको हम ठीक कैसे करेंगे आइए जानते हैं। तो सबसे पहले हम आवाज़ कम कर लेते हैं ताकि आपको डिस्टर्बेंस महसूस ना हो। यहाँ पे आपको दो फिंगर्स का यूज़ करना है, तो दो फिंगर्स की मदद से आप स्लाइड अप करें। यहाँ पे आपको मिलेगा सेटिंग्स, तो आपको नीचे है सेटिंग्स, तो दो फिंगर से आप नीचे करें और यहाँ पे आपको सेटिंग्स मिल जाएगा। तो आप सेटिंग्स पे एक बार टच करें, फिर आपको दो बार फिर से टच करना है कुछ इस तरीके से, और ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको दो फिंगर की मदद से आपको ऊपर नीचे करना है, यानी स्लाइड अप और स्लाइड डाउन। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन ढूंढना है जिसका नाम होगा एडिशनल सेटिंग। तो ये रहा एडिशनल सेटिंग, तो इसको ढूंढिए। आपको इस पर एक बार टच करना है और दो बार फिर से टच करना है, ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होगा एक्सेसिबिलिटी। तो दो फिंगर की मदद से आप नीचे की तरफ जाएं, यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी ये रहा, आप इस पर एक बार टच करें और इस पर दो बार फिर से टच कर दें कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आपको मिलेगा टॉक बैक, तो आपको इस पर एक बार टच करना है, फिर से इस पर दो बार टच कर देना है। आपके पास ये ऑप्शन आएगा। सबसे ऊपर टॉक बैक है, आप पहले इस पर एक बार टच करें और फिर से आप इस पर दो बार टच कर दें। यहाँ पे टर्न ऑफ करने को कह रहा है, आप टर्न ऑफ पे एक बार टच करें और दो बार फिर से टच कर दें और ये बंद हो जाएगा और आपका फ़ोन जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। हम इसकी आवाज़ बढ़ा देते हैं ताकि आपको पता लगे कि हमारा जो टॉक बैक है वो बंद हो चुका है। तो आप देख सकते हैं कि हमारा टॉक बैक बंद हो चुका है और एक फिंगर की मदद से ही हम इसे यूज़ कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।